हेलो एंड नमस्ते, मैं हूं anushka chandak, आपकी kathak इंस्ट्रक्टर। kathak में सम का बहुत महत्व है। कोई भी कॉम्पोजिशन को एक स्ट्रॉन्ग कंक्लूजन देने के लिए डांसर एक स्ट्रॉन्ग पोज से उसे ख़त्म करता है जो सम पे आती है। ऐसी ही पांच आइकॉनिक Poses को आज हम देखने वाले हैं। उसकी सही पोजीशन और बेरिंग कैसी होनी चाहिए, चलिए देखते हैं। इस पोज को बनाने के लिए सबसे पहले तो आप उत्पत्ति में आ जाइए। अब आपका जो लेफ़्ट हाथ है वो जाएगा बाहर की ओर और, आपका लेफ़्ट पैर जो है वो भी स्ट्रेच करेगा आउटवर्ड्स, लेकिन ये सब हो रहा है sideways, so to your left side. So सबसे पहले तो आपका हाथ आपके चेहरे को क्रॉस करके फिर सीधा स्ट्रेट लेफ़्ट साइड में जाता है और आपका पैर भी उसके साथ बाहर निकलता है। धीरे धीरे अब आप बैलेंस शिफ्ट करना शुरू कर दीजिए आपके लेफ़्ट पैर के ऊपर। सो वन एंड टू। पैरों को फिर से समझ लेते हैं। सो यहाँ पे क्या हो रहा है कि सबसे पहले आपका जो लेफ़्ट पैर है वो बाहर जा रहा है, फिर धीरे धीरे आप बैलेंस शिफ्ट करते हैं और राइट पैर उसे क्रॉस करता है, लेकिन राइट पैर जो है वो फ्लैट पड़ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि जब आप क्रॉस करते हैं तो उस ट्रांजिशन में धीरे धीरे आपको आपका जो पीछे वाला पैर है यानी कि लेफ़्ट पैर है उसको खड़ा कर देना है, कुछ इस तरह से। जो राइट पैर क्रॉस पड़ रहा है वो भी सीधा नहीं रहेगा, it will be slightly angled towards your right side. इससे आपको बैलेंस मिलने में आसानी हो जाएगी। हाथ जब पहला बाहर जाता है तो दूसरा कलाई से ऊपर जाता है और फिर अपनी पोजीशन पे आकर मुद्रा में आ जाता है, कुछ इस तरह से। चलिए एक साथ करके देखते हैं। एंड वन एंड टू। अब दूसरी पोजीशन पे आते हैं जो ज़्यादा शार्प है, जो कुछ ऐसी दिखती है। ये एक स्प्लिट सेकंड में बनती है। सो, जैसे हमने पहले देखा कि पहले वाली पोज को हम दो बीट्स देते हैं, इसमें बस एक बीट हम देंगे। इसमें आपका जो राइट पैर है वो एक बार टैप कर कर बाहर चला जाता है कुछ इस तरह से, और वो पॉइंटेड रहता है। इसका मतलब ये भी है कि आपका जो बैलेंस है वो आपके लेफ़्ट पैर के ऊपर है। सो, इस तरह से जब वो बाहर जाता है तब आपका टॉर्सो भी उसके साथ चलता है और वो राइट की ओर झुक जाता है कुछ ऐसे।
अब आपके हाथों के ऊपर ध्यान देते हैं। सबसे पहले तो उत्पत्ति में ले आइए उन्हें। जो आपका राइट हाथ है वो बहुत शार्पली जाता है ऊपर स्ट्रेट, और आपका टॉर्सो क्योंकि बेंड हो रहा है, आप आपका चेहरा भी विजिबल कर पाते हैं आपके हाथ के पीछे से। So it's basically shooting upwards और आपका टॉर्सो भी it's almost shooting to your right, कुछ ऐसे। आपका जो लेफ्ट हाथ है वो धीरे से नीचे यहाँ पोजीशन होता है, आपकी वेस्ट से थोड़े नीचे। एक साथ करके देखते हैं। Five six seven and pose. तीसरी जो पोज है उसमें हम शार्पली बैठ रहे हैं नीचे, तो उसमें आपको सबसे पहले बैठना कैसे है वो देखते हैं। आप आपके राइट पैर के ऊपर बैठे हुए हैं, इसका मतलब है कि आपका जो राइट नी है वो रेस्ट कर रहा है नीचे और जो लेफ़्ट है वो ऊपर ही है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरा भार आपके राइट लेग पे डाल देंगे। आपको आपका कोर स्ट्रॉन्ग रखना है क्योंकि इसके बाद आपको फिर से उठना भी है वैसे की वैसे। ओके, अब हाथों के साथ देखते हैं क्या होगा। उत्पत्ति से सिर्फ मोमेंटम गेन करने के लिए आपके हाथ ऊपर जाएंगे और फिर शार्पली नीचे आएंगे यहाँ पर। अगेन जैसे हमने पहली पोज में देखा था, वो आपकी वेस्ट से थोड़ा नीचे पोजीशन रहेंगे और दोनों फिंगर टिप्स जो है वो अंदर की तरफ मुड़ी हुई है। चलिए देखते हैं इसे कैसे करते हैं। Five six seven and pose. जो हमारी चौथी पोज है वो भी एक शार्प पोज है, लेकिन उसके लिए एक छोटा सा प्रेप लेना ज़रूरी है। वो कुछ ऐसी दिखती है। देखते हैं इसे कैसे करते हैं। सबसे पहले तो उत्पत्ति में ले आइए अपने हाथों को। अब यहाँ से आपका जो राइट हाथ है वो एक सेमी सर्कल बनाते हुए डायगनली पीछे जाता है, कुछ ऐसे, और उसके साथ साथ आपका जो राइट पैर है वो भी डायगनली पीछे जाता है, ऐसे। Let's do it once again. And pose करते वक्त आपको बहुत शार्पली आपका जो लेफ्ट हाथ है वो बाहर शूट करना है और उसके साथ साथ आपको आपकी नज़र भी बहुत शार्पली अपने हाथों के साथ उसी डायरेक्शन में फेंकनी है। And five six seven and pose. इसे और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए आप एक अपने पैर की थाप भी दे सकते हैं। सो बेसिकली जब आप पीछे जाते हैं तो अगेन आप आपका राइट पैर टैप करके आगे देख सकते हैं। चलिए एक साथ करके देखते हैं। Five six seven and pose.
अब हम पहुंच चुके हैं हमारी पांचवी यानी कि फाइनल पोज के पास। ये एक्चुअली सबसे सिंपल है इन पांच Poses में से। तो सबसे पहले तो आप आपके हाथ उत्पत्ति में लेकर आइए और शार्पली आपको एक सेमी सर्कुलर डायरेक्शन में अपने हाथों को शूट करना है, कुछ ऐसे। जनरली मैं अपना राइट डायगोनल ही चूज़ करती हूँ क्योंकि बेसिकली लोगों का राइट साइड चलने में स्ट्रॉन्गर होता है। उत्पत्ति से आपके हाथ एक सेमी सर्कल बनाते हुए शूट तो करते हैं, लेकिन इसमें आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये अपनी जो जगह है वो ना छोड़े हाथ। कई बार फोर्स में ऐसा हो सकता है कि ये और भी आगे चले जाए, तो आपको इसका खास ध्यान रखना है कि even though you are shooting, after a while आपको आपके हाथ अपनी जगह पे प्लेस कर देने हैं स्टेडीली। इसके साथ साथ आपकी नज़र भी पहले तो सॉफ्ट होती है, लेकिन जब ये जगह पर पहुंच जाते हैं अपने हाथ, तब आपको आपकी नज़र भी उस डायरेक्शन में फेंकनी है, ऑलमोस्ट टू शो दैट ये सम बहुत शार्प है, क्लीन है। ओके, एक साथ करके देखते हैं। और उसके साथ याद रखिएगा कि आपको आपका जो राइट पैर है वो टैप करना है स्ट्रांगली। चलिए 5 6 7 एंड पोज। जैसे पोज बनाना important है, वैसे ही उसे बहुत ग्रेसफुली डाइल्यूट करना, उसे समेटना भी important है, तो वो हम करके देखते हैं। बैक टू बैक ये पांच Poses करके देखते हैं। हर पोज को हम चार मात्रा तक सस्टेन करेंगे और फिर अगली पोज पे बढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। 5 6 7 8 and pose. Okay, that was class for today. I hope आपको ये लेसन सीखने में मज़ा आया हो। हमारे नए लेसन्स आते हैं हर वेंसडे और फ्राइडे को, तो हमसे जुड़े रहिएगा। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि आपको हमारे सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहे। अगली क्लास में हम ज़रूर मिलेंगे, तब तक के लिए कीप डांसिंग।